जय हिंद साथियों, आपका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि दिनांक 29 अप्रैल 2023 को jawahar navodaya vidyalaya की प्रवेश परीक्षा आयोजित हो चुकी है, जिसकी आंसर शीट का पहला भाग हम आपको उपलब्ध करवा चुके हैं, जिसमें हमने मानसिक योग्यता के प्रश्नों को हल किया है और उनके सही उत्तर जाने हैं। साथ ही इस भाग में हम सेट ओ में पूछे गए अंकगणित के प्रश्न और उनके उत्तर जानेंगे। इस भाग में हम केवल आपको उत्तर बतलाएंगे। जिस प्रश्न में आपको दिक्कत जा रही हो, समझ में ना आ रहा हो, तो आप हमसे कमेंट कर पूछ सकते हैं। तो ऐसा तो देखते हैं अंकगणित में पूछा गया पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, एक हाल के फर्श की बीमाएं 12 मीटर गुणे 10 मीटर हैं को पूरी तरह ढकने के लिए बीमाएं 10 गुणे 8 सेंटीमीटर की कितनी आयताकार टाइल्सें चाहिए? साथ ही इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी 15,000 टाइल्सें। अगला प्रश्न है, एक पानी की टंकी की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 11 मीटर, 10 मीटर व 9 मीटर है। यह टंकी पानी से 6 मीटर ऊंचाई तक भरी हुई है। पानी की टंकी का कितना भाग खाली है? बच्चों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी 1/3 भाग। अगला प्रश्न है, 1250 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 2 मिनट में 1 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यह रेलगाड़ी दूसरी खड़ी रेलगाड़ी को 4 मिनट में पार कर लेती है। खड़ी रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात कीजिए। बच्चों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 750 मीटर। अगला प्रश्न है, एक वस्तु के विक्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर 240 है। यदि लाभ 20% है तो विक्रय मूल्य क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी रुपये 1440। अगला प्रश्न है, 360 ग्राम 3 किलोग्राम का कितना परसेंट है? 360 ग्राम 3 किलोग्राम का कितना परसेंट है? साथ इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए 12%। अगला प्रश्न है, एक मालगाड़ी जिसकी लंबाई 1 किलोमीटर है 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। इस मिल इस मालगाड़ी को 2 किलोमीटर लंबी सुरंग निकलने में कितना समय लगेगा? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 4 मिनट।
अगला प्रश्न है, यदि एक विक्रेता एक कुर्सी को पंद्रह परसेंट लाभ के स्थान पर आठ परसेंट लाभ से बेचता है तो उसे छप्पन रुपये कम मिलते हैं, कुर्सी का क्रय मूल्य कितना होगा? बच्चों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी आठ सौ रुपये। अगला प्रश्न है, अस्सी विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया। इस समूह में बीस परसेंट विद्यार्थी लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं। इसमें कितनी और लड़कियां सम्मिलित की जाएं कि समूह में लड़के सत्तर परसेंट हो जाएं? साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी आठ। अगला प्रश्न है, दस गुणे दस प्लस कोष्टक के अंदर चार सौ भागे छोटा मंझला कोष्टक सौ माइनस छोटा कोष्टक पचास माइनस बार कोष्टक में है तीन गुणे दस। इसको जब सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर प्राप्त होगा ऑप्शन डी एक सौ पाँच। अगला प्रश्न है, रहीम ने दिनेश से दस अंक अधिक प्राप्त किए, जॉर्ज ने रहीम से पच्चीस अंक कम प्राप्त किए। सभी तीनों के अंकों का योगफल दो सौ पैंतीस है, तो जॉर्ज ने कुल कितने अंक प्राप्त किए? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पैंसठ अंक। अगला प्रश्न है, इसमें हमें महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना है। इसमें तीन संख्याएं दी गई हैं। पहली संख्या है दो की घात दो गुणे तीन की घात तीन गुणे पाँच की घात पाँच। दूसरी संख्या है दो की घात तीन गुणे तीन की घात दो गुणे पाँच की घात दो गुणे सात। और तीसरी संख्या है दो की घात चार गुणे तीन की घात चार गुणे पाँच गुणे सात की घात दो गुणे तेरह। इसका हमें महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना है। तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी दो की घात दो गुणे तीन की घात दो गुणे पाँच। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योगफल आठ तथा उन, उनका गुणनफल पंद्रह है, तो इनके व्युत्क्रम का योगफल कितना होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आठ बटे पंद्रह। अगला प्रश्न है, पाँच सेंटीमीटर को किलोमीटर में लिखते हैं। पाँच सेंटीमीटर को किलोमीटर में लिखते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, संख्या जो चार या अधिक अंकों की है आठ से भाज्य है, यदि वह, यह हमें हमें जो है इसमें विभाज्यता का नियम बतलाना है कि कौन सी संख्या आठ से भाज्य होती है। तो साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अंतिम तीन अंक जिसके आठ से भाज्य हों। अगला प्रश्न है, मेरी घड़ी पर समय सात बजकर पाँच मिनट पर आता है, यह पच्चीस मिनट आगे है, तो सही समय क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी छः बजकर चालीस मिनट।
अगला प्रश्न है, यदि तीन क्रमागत संख्याओं का योगफल पंद्रह है तो बीच वाली संख्या का वर्ग कितना होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पच्चीस। अगला प्रश्न है, चार दशमलव दो तीन नौ को जीरो दशमलव नौ से भाग करने पर प्राप्त होता है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जीरो दशमलव चार सात एक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तीन, चार, पाँच और छः से विभाज्य है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी साठ। अगला प्रश्न है, सभी अंकों को नौ, सात, जीरो तथा चार का उपयोग कर चार अंकों की बनने वाली सबसे बड़ी संख्या तथा छोटी संख्या का अंतर ज्ञात करना है। तो आपको जो है इनसे बनने वाली सबसे बड़ी संख्या और इनसे बनने वाली सबसे छोटी संख्या का अंतर आपको ज्ञात कर लेना है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी पाँच हज़ार छः सौ इकसठ। अगला प्रश्न है, पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन को लिखा जाता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। इस प्रकार से मैथ के ये प्रश्न पूरे होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं हिंदी विषय में पूछे गए प्रश्न और उनके उत्तर। तो भाषा परीक्षण में जो है दो मतलब ये पैराग्राफ दिए गए हैं, उनको पढ़ना है, इसके बाद उनके उत्तर देना है। तो जो पहला अनुच्छेद है कुछ इस प्रकार से है, लिखा है, किसी व्यक्ति का आकलन हम केवल उसकी बाहरी दिखावट से नहीं कर सकते। बाहरी रंग रूप प्रायः धोखा देते हैं। एक बार देख लेने पर किसी व्यक्ति के सद्गुण या विशेषताएं जानना कठिन होता है। कभी-कभी हम किसी व्यक्ति की ओर उसके बाहरी रंग रूप से आकर्षित हो जाते हैं, किंतु बाद में अनुभव करते हैं कि हमने उसे गलत समझा। बाहर से अनेक चीज़ें आकर्षक लगती हैं, परंतु प्रायः चीज़ें वैसी नहीं होती हैं जैसी दिखाई देती हैं। हमें किसी व्यक्ति या चीज़ के वास्तविक स्वभाव को जानना चाहिए। ये पैराग्राफ है, इसको पढ़कर हमें नीचे लिखे गए प्रश्नों के उत्तर देना है। तो इसका प्रश्न पहला, बाहरी रंगरूप प्रायः, इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धोखा देते हैं। अगला प्रश्न है, एक ही नज़र में क्या जानना कठिन होता है? तो साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी किसी के सद्गुण। अगला प्रश्न है, अधिकतर हम किसी व्यक्ति के डैश से आकृष्ट होते हैं या आकृष्ट हो जाते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बाहरी रंग रूप से। अगला प्रश्न है, आकर्षक का पर्यायवाची नहीं है। तो साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी असुंदर।
अगला प्रश्न है, वास्तविक शब्द क्या है? तो साथियों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी विशेषण। साथियों दूसरा अनुच्छेद है, लिखा है कि ज्वालामुखी जलता हुआ पर्वत है जिसमें पृथ्वी की गहराई तक जाने वाला एक बड़ा छिद्र होता है। इसके खुले मुंह को ज्वालामुखी का मुख विवर कहा जाता है। कभी-कभी कोई ज्वालामुखी शताब्दियों तक शांत रहकर अचानक सक्रिय हो जाता है तो इसे जो है ज्वालामुखी का विस्फोट कहा जाता है। आगे लिखा है, और राख, धूल, गैस तथा भाप के बड़े-बड़े बादल आवाज़ सहित ज्वालामुखी के मुख विवर से उठते हैं। कुछ समय के बाद गर्म पिघली हुई चट्टान, जिसे लावा कहा जाता है, पहाड़ से नीचे बहने लगती है। यह अनेक दिनों तक या सप्ताहों तक जारी रह सकता है। आगे लिखा है, फिर ज्वालामुखी दोबारा सो जाता है या अनेक वर्षों तक सुसुप्तावस्था में रहता है। बहुत से ज्वालामुखी समुद्रों के निकट पाए जाते हैं जो द्वीपों का निर्माण करते हैं। तो इससे संबंधित पहला प्रश्न है कि ज्वालामुखी के बारे में क्या सही नहीं है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला, ये बड़ी जंगली आग सा होता है। अगला प्रश्न है, जब किसी ज्वालामुखी का विस्फोट होता है तो उसे कहा जाता है, उसे कहा जाता है सोया हुआ ज्वालामुखी। अगला प्रश्न है, पहाड़ से नीचे बहने वाली लावा डैश अवस्था में होती है। तो साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, द्रव अवस्था में या पिघली हुई अवस्था में। अगला प्रश्न है, शांत का विलोम यहाँ है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, सक्रिय। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद में प्रयुक्त सहित का अर्थ है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, के साथ। तीसरा अनुच्छेद है कि लाल बहादुर शास्त्री भारत के द्वितीय प्रधानमंत्री थे। उन्हें भारत के श्रेष्ठ राजनेताओं में गिना जाता है, लेकिन उनके आरंभिक जीवन के बारे में लोग बहुत कम जानते हैं। उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए अपने जीवन में अनेक बाधाओं के विरुद्ध संघर्ष किया। पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें कोई नौकरी नहीं की या उन्होंने कोई नौकरी नहीं की। वे स्वाधीनता आंदोलन से जुड़ना चाहते थे। शीघ्र वे एक जन नेता बन गए। वे उन्नीस सौ चौंसठ में भारत के प्रधानमंत्री बने। वे बहुत मेहनती व्यक्ति थे और प्रतिदिन कम से कम अठारह घंटे काम करते थे। तो इससे संबंधित पहला प्रश्न है कि लाल बहादुर शास्त्री भारत के डैश प्रधानमंत्री थे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, द्वितीय प्रधानमंत्री।
अगला प्रश्न है, उन्होंने अपने जीवन में अनेक बाधाओं डैश संघर्ष किया। साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी के विरुद्ध है। अगला प्रश्न है, वह डैश नेता बन गए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी जन नेता। अगला प्रश्न है, बन गए क्रिया का काल क्या हो? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भूतकाल। अगला प्रश्न है, पूरा करना डैश का पर्यायवाची है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी संपन्न करना। लास्ट अनुच्छेद है कि एक तरह का काम करते करते हम कभी-कभी ऊब जाते हैं, इससे हमारी कार्य क्षमता कम हो जाती है। इसलिए हमें मनोरंजन द्वारा स्वयं को तरोताज़ा करना चाहिए। इससे हम अपना काम उसी क्षमता और उत्साह से पुनः आरंभ कर सकते हैं। तनाव या चिंता हमारे स्वास्थ्य के शत्रु हैं। हंसना अवांछित तनाव या चिंता, चिंता को दूर करने की सबसे अच्छी दवा है। हम अपने तनाव को कम करने के लिए पार्कों, संग्रहालयों, अभ्यारण्यों आदि में भी जा सकते हैं। शारीरिक व्यायाम करना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि खेलना। तो इससे संबंधित पहला प्रश्न है कि हम डैश जिस तरह का काम करते करते ऊब जाते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी समान तरह का। अगला प्रश्न है, कुछ मनोरंजन करने के बाद हम डैश अपना काम डैश कर सकते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पुनः आरंभ। अगला प्रश्न है, हंसने से हमें डैश दूर करने में मदद मिलती है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अवांछित तनाव। अगला प्रश्न है, पुनः आरंभ का अर्थ है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फिर से शुरू करना। अगला प्रश्न है, क्षमता का विपरीतार्थक शब्द है अर्थात विलोम शब्द है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अक्षमता। तो बच्चों इस प्रकार से ये प्रश्न पूरे होते हैं। आप हमें कमेंट कर जरूर बतलाएं कि आपको इस परीक्षा में कुल कितने अंक प्राप्त हुए हैं। साथ ही आप अपनी कैटेगरी भी हमें बता सकते हैं, जिससे हम कट ऑफ का अंदाज लगा सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।